Guys welcome to own channel civil engineering Sharma ji. तो दोस्तों आज का वीडियो जो मैं करने वाला हूँ, जो बताने वाला हूँ आपको कि how to crack any interview in first attempt. मतलब मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि कैसे आप क्या क्वेश्चंस Interview में पूछे जाते हैं, कैसे आपको उनको टैकल करना है, और जो मेरे साथ दो तीन एक्सपीरियंस हुए हैं उनमें क्या क्या चीज़ें पूछी गई हैं। देखो मैं बेसिक आपको चार पार्ट्स में इस चीज़ को बताऊंगा कि कहीं से क्वेश्चन नहीं आता है। देखो कंप्लीट नॉलेज तो किसी को नहीं होगा, कुछ ना कुछ आ, कोई टॉपिक छूट जाएगा या कुछ ना कुछ पता ही नहीं होगा। जो Interview ले लगा होगा उसको भी ये नहीं है कि सब चीज़ें पता होंगी, तो वही चीज़ होती है। ये तो है नहीं कि आप पूरा जिगर सिविल पूरी रट के चले जाओ, थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल। तो आपको जितना आता है बेसिक उसको आपको अपना पावर बनाना है, मतलब वो पकड़ के रखना है। देखो कोई भी Interview होता है ना, पहले आपका जो सीवी होता है या रिज्यूम जिसे हम बोलते हैं वो आपको सबमिट करवाना है, ठीक है, उनको दे दिया रिज्यूम, फिर उसी पे क्वेश्चन आएंगे। मतलब रिज्यूम आपको हमेशा ऐसा रखना है कि उस पर जो भी आपने लिखा है, मतलब कंप्लीट नॉलेज उस चीज़ का होना चाहिए। जो भी आपने अपनी स्किल्स लिखी हैं, जहाँ से आप पढ़े हो। देखो जैसे इंटरव्यूअर के पास रिज्यूम जाता है आपका, तो वो रिज्यूम थोड़ा रीड आउट करता है, तो वो देखता है कि पास आउट ऑफ स्टडी वगैरह क्या की है, फिर क्या कितना एक्सपीरियंस है और स्किल्स क्या हैं। तो उसके माइंड में वहीं से क्वेश्चन राइज होते हैं, मतलब वहीं से उसका क्वेश्चन होगा कि इसने लिखा है कि ये स्किल इसके है, तो वो पूछेगा कि आपको, आपने लिखा है कि I am good in AutoCAD, तो आपको वो ऑटोकैड के क्वेश्चन पूछेगा। अगर आपको ऑटोकैड आपने लिख दिया, आपको बेसिक उसका था, आपने लिख दिया, अगर उस पर क्वेश्चन आएगा, अगर वो आपको नहीं आया ना, तो उसके माइंड में खटक जाएगा कि ये बंदा ऐसे ही लाई कर रहा है। तो हमेशा आपको एक चीज़ ध्यान देना, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी वीडियो होगी, आप कंप्लीट देखना, काफ़ी हेल्प करेगी। तो आपको हमेशा सीवी पे अपने जो करिकुलम एक्टिविटी होती है उस पर आपको सही चीज़ लिखनी है, जो आपको आता है, जो स्किल आपको पता है, रिज्यूम पे वही चीज़ हमेशा होनी चाहिए। एक चीज़ ये होगी। दूसरा आती है, जैसे ही ये इस पे से निकल आएगा, फिर आपके पास वो एक्सपीरियंस के पास पूछेगा जो आपका पास्ट एक्सपीरियंस होगा ना, जिस कंपनी में काम किया है, जो फ्रेशर हैं उनके लिए भी मैं बताता हूँ कि क्या पूछेंगे, लेकिन पहले जो एक्सपीरियंसड हैं, पास्ट में जो आपने काम किया, अगर आप बिल्डिंग में थे, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन देखते थे, हाई राइज बिल्डिंग थी, एग्जीक्यूशन थी, तो मैं बिल्डिंग का काम किया था और मैं टनलिंग में जब Interview देने गया, मेरा तो Interview था, मतलब नॉलेज था ही नहीं टनल में, मेरे को क्यों सिलेक्ट किया गया, इसी बेसिस पे सिलेक्ट किया गया कि मैंने जो बिल्डिंग का काम किया था उसका मेरे से जो भी क्वेश्चन आया मैंने बताया। तो उनको लगा कि देखो होता क्या है, कोई भी, मैंने जैसे स्टार्टिंग में कहा, कोई भी कंप्लीट बंदा तो होता नहीं है कि जिसको सब आता है, तो उनको चाहिए कि बंदा सीखने वाला हो, वो थोड़ा एग्जीक्यूट कर सके चीज़ों को, मतलब क्योंकि नई जॉब पे जाओगे सैलरी तो कम देंगे, अगर उसी एक्सपीरियंस पे आगे, आगे बढ़ोगे सैलरी बढ़ती जाएगी। उनको था कि बंदा सीखने वाला भी है और आ, काम कर भी लेगा, तो इसी बेसिस पे जॉब मिलती है। तो हम जैसे मैं बात कर रहा था पास्ट एक्सपीरियंस की, तो हमेशा आपको जो भी पास्ट आपने काम किया जिसमें भी।
उसका आपको अच्छे से नॉलेज होना चाहिए कि क्या प्रोजेक्ट था, कितने का प्रोजेक्ट था, कितने करोड़ का प्रोजेक्ट था, उसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रोल क्या थे और क्या-क्या काम करते थे आप, तो वो सब आपसे पूछा जा सकता है। तो उसको आप उसके लिए रेडी होने चाहिए। जैसे मेरा बिल्डिंग का था तो मैंने जैसे बताया, मेरे से पूछा गया पंपिंग का। देखो हमारा, मैं एक साइट इंजीनियर था, तो जो पंप यूज़ किया जाता था कंक्रीटिंग के लिए, तो वो कित और में कितना कंक्रीट कर सकता था, जो बैचिंग प्लांट था वो, मतलब ये तो इतना आपको पता होना चाहिए। लेकिन ये लेट देख रहे हो आप, मतलब ये है ही नहीं सिविल का है तो है, लेकिन इसमें इतना काम में बंदा जब बिजी रहता है ना साइट पे, तो ये चीज़ें ध्यान नहीं देता। तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए कि साइट पे जो भी चल रहा है, इर्द गिर्द आपके जो भी काम हो रहा है, उसका आपको नॉलेज होना चाहिए, तो गारंटी आपका Interview क्लियर। अगली जॉब, आप किस जॉब के लिए Interview देने जा रहे हो। देखो एक मैटर ये भी करता है, आपसे क्वेश्चन इस बेसिस पे भी आएंगे कि आप देखो सर्वेयर का Interview है आपका, या साइट इंजीनियर का है, या ऑफिस वर्क का है, बिल्डिंग में, प्लानिंग में, या किसी भी चीज़ का है, तो उस चीज़ का आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। नॉलेज तो तभी आप Interview देने जा रहे हो, उसका नॉलेज तभी आपको लेंगे, लेकिन नॉलेज इन द सेंस आपको उस जॉब का एटलीस्ट बेसिक पता होना चाहिए कि क्या काम हो सकता है, क्या काम होगा, और कंपनी का प्रोफाइल आपको, क्योंकि उस पोस्ट के लिए जा रहे हो तो जिस कंपनी में जा रहे हो उसका आपको एटलीस्ट पता तो होना चाहिए ना किस चीज़ की कंपनी है। तो आप बातों बातों में उनको रियलाइज़ करवा सकते हो कि मेरे को कंपनी के बारे में पता है, मैंने कुछ स्टडी की है कि कंपनी किसी से, तो कंपनी को थोड़ा केयरिंग लगता है कि बंदे को हमारे बारे में पता है, इसको हमारा बैकग्राउंड पता है, तो ये आगे कुछ कर सकता है हमारे लिए। तो ये चीज़ें थोड़ी छोटी छोटी पॉइंट होते हैं जो इंटरव्यूअर नोटिस करता रहता है। तो ये चीज़ भी आपको हमेशा ध्यान देनी है कि आपको जिस प्रोफाइल के लिए जा रहे हो वो पता होना चाहिए और कंपनी का थोड़ा बहुत नॉलेज आपको होना ही होना चाहिए। तो एक क्वेश्चन काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है जब हमेशा आप Interview देने जाओगे, तो आपने पिछली जॉब क्यों छोड़ी, ये पूछा जा सकता है आपको क्यों। तो हमेशा जेन्युइन रीज़न रखना है आपने कि क्यों, मतलब क्या रीज़न था, और ये झूठ हो सके तो पॉसिबल हो तो सच बताओ क्या रीज़न था, मेरे को सैलरी ग्रो करनी है अपनी, या मेरे को वहाँ ये चीज़ पसंद नहीं आ रही थी, या जो भी है, मतलब उनको जेन्युइन लगना चाहिए आपका आंसर। ये नहीं है कि आ, मन नहीं किया यहाँ, मतलब ऐसे कुछ आंसर नहीं देना कि उनको लगे कि आप मतलब इस कंपनी में भी आके पाँच छः महीने, क्योंकि वो जब भी आप फ्रेशर जाओगे तो वो आप पे इन्वेस्ट करेंगे छः महीने तक, उसके बाद उनको आउटपुट मिलने वाला है, क्योंकि थोड़े महीने तो आपको देखते सीखते निकल जाएंगे, फिर आप आउटपुट दोगे। तो ये तो नहीं होगा ना कि मतलब उनको उन्होंने आपको हायर किया। Interview का प्रोसेस भी उनके लिए कॉस्टली होता है क्योंकि उनका टाइम वेस्ट हो रहा होता है, तो उसमें आपको हायर करेंगे, छः महीने बाद आप जॉब छोड़ दोगे तो वो उनको अगर रियलाइज़ हुआ तो वो आपको कभी नहीं लेंगे। तो हमेशा ध्यान रखना, कभी भी इंटरव्यूअर को ऐसी चीज़ें होने नहीं देना। बाकी अभी मैं फ्रेशर्स की बात करूँ तो फ्रेशर्स को हमेशा देखो, एक्सपीरियंस की जहाँ बात रही, एक्सपीरियंस आपके पास नहीं है, लेकिन आपने जो पढ़ा है थियोटिकल है, जिस जॉब के लिए आप जा रहे हो उस चीज़ का आपको नॉलेज होना चाहिए।
हमेशा मैं इस वीडियो में यही बोलते आ रहा हूँ, ये नहीं, मैं ये नहीं कहता कि जिसको बहुत ज़्यादा नॉलेज है, जिसको सब पता है, वही इंटरव्यू क्रैक करते हैं। आपका पॉजिटिव एटीट्यूड, सीखने का तजर्बा, ये चीज़ें भी मैटर करती हैं, तो वो आपका इंटरव्यू पास हो सकता है। कई कई जगह ऐसा होता है तीन तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा होता है, लेकिन फ्रेशर को वो जगह मिल जाती है। क्यों मिल जाती है? क्यों? क्योंकि जो जॉब के लिए चाहिए वो उसमें होता है, और जो एक्सपीरियंस बंदे के पास क्यों नहीं होता? क्योंकि उसका पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं रहता, कॉन्फिडेंट नहीं रहता। एक कॉन्फिडेंस रखना है, जो भी बोलोगे, जो भी करोगे कि सर मैं करूँगा, मैं कर लूँगा, ऐसे भी कॉन्फिडेंस से आपकी जॉब लग सकती है। तो ये थे कुछ बेसिक पॉइंट जो आपको आई होप हेल्प करेंगे। इस इसके रिलेटेड और भी वीडियोस आएंगी, मैं चाह करूँगा थोड़ा इसके लिए वीडियोस लाऊंगा और कि आपकी हेल्प हो इंटरव्यू में क्रैक करने के लिए, और आपका थोड़ा कॉन्फिडेंट बढ़े कि नॉलेज ही का सब कुछ नहीं है। क्योंकि जो चार साल की डिग्री की है, मैंने देखा है काफ़ी लोगों का बेसिक ख़राब है, मतलब इतना नहीं आता है। लेकिन अगर आपका पॉजिटिव एटीट्यूड है, कॉन्फिडेंट हो और थोड़ा बहुत बेसिक नॉलेज हो, चार चीज़ें मैंने आपको बताई वो आपको होंगी आपके पास, तो आप कोई भी इंटरव्यू क्रैक कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसी वीडियोस इंटरव्यू के जॉब लिंक और ऐसी वीडियोस आपको इसी चैनल पे मिलेंगी, सिविल इंजीनियर शर्मा जी। और please subscribe our channel. Thank you guys.